असलाम लेकुम बच्चो आज की वीडियो में हम आटमा बाप शुरू करने लगे हैं हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान तो शुरू करते हैं क्या आप जानते हैं कि हमारे मुल्क का पूरा नाम क्या है हमारे मुल्क का पूरा नाम इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है ये 14 अगस्ट 1947 को बना इसलिए हम हर साल 14 अगस्ट को जशने आजादी मनाते हैं जशने आजादी किसलिए मनाते हैं क्योंकि हमारा मुल्क जिसका पूरा नाम इसलाम जमूरिया पाकिस्तान है वो 14 अगस्ट 1947 को बना था और अंग्रेजों से आजाद हुआ था इसलिए हम 14 अगस्ट को जशने आजादी मनाते हैं पर्चम हर मुल्क का अपना पर्चम होता है जो इस मुल्क के वकार की अलामत होता है आईए मुकल मुमालक के पर्चमों पर एक नज़र डालें सबसे पहले सौदी अरब का पर्चम जिस पर पहला कलमा ला इलाह इलाला मुहमद रुर्सूल आला लिखा हुआ है दूसरा एरान का जंडा तीसरा तुर्की का पर्चम फिर्चीन का नेपाल का और मलाइशिया का हर मुलक के पर्चम में मुकलिफ रंग और निशानात का खास मतलब होता है आईए पाकिस्तान के पर्चम पर नज़र डालते हैं और जानते हैं कि इसके रंगों चांद और सितारा का क्या मतलब है यहां पर हमारे पास सबस और सफया दो रंग हैं और पर्चम का सबस रंग मुसल्मानों की अबादी को जाहिर करता है पाकिस्तान में मुसल्मानों की अबादी तकरिबन 97 फीसद है पर्चम का सफया रंग दूसरे मजाहिब से तालुक रखने वालों को जाहिर करता है पाकिस्तान की तरक्षी के लिए काम करते हैं पर्चम में सफैद रंग का चाद तरक्षी और पांच पौनों वाला सितारा रोशनी और इल्म को जाहिर करता है। आपको पाकिस्तान के कितने शहरों का नाम मालूम है। पाकिस्तान के आप टोटल चार पांच शहरों के नाम लाजमी याद कर लें अब एक तो वही शहर होगा जहां पर आप सब देखने वाले बचे रहते हैं उस शहर का नाम लिख दें और बाकी सब उन उन शहरों का नाम लिख दें जिसमें आपके रिश्तेदार रहते हैं क्यों कि उनका नाम आपको पता होगा और आपके लिए आहसानी होगी आपको वैसे मैं कुछ नाम बता देती हूँ अगर आपने ये लिखने हैं तो आप लिख लें लाहौर, कराची, इसलामबाद, मरी, कोईटा, पिशावर्ट इसके इलावा अगर आप कोई और लिखना चाहते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं, पर्चम के रंग और इसकी अलामात को इसके मतलब से मिलाएं, सबस रंग, मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के जंडे में जो सबस रंग है, वो मुस्लिम आबादी को जाहिर करता है, तो ये हमारे पास इससे मिल जाएगा, जो पाकिस्तानियों को जाहिर करता है, यानि कि पाकिस्तान में तो रहते हैं वो लोग लेकिन उनका मजब कोई और है, चांद और सितारा, चांद हमारे पास रोशनी और इल्म की दिशान दही करता है, और सितारा हमारे पास तरकी की दिशान दही करता है, इस तरह से इन सब को आप मिलाएंगे अपनी अपनी बोक्स पर इसके बाद हमारे पास यहां पर कुछ और सरगर्मिया है हमारे मुलक का नाम क्या है पूरा नाम बताना है तो बच्चो मैंने आपको पहले बताया था इसलामी जमूरिया पाकिस्तान हम किस तारीक को जशन आजादी मनाते हैं तो य यहां पर आपने ग्रीन कलर करना है जबके जादा वाले एरिये में यहां पर आपने ग्रीन कलर करना है और मैं करके दिखाती हूं जो जादा वाला एरिया है यहां पर सारे बच्चे जो है ग्रीन कलर करेंगे ऐसे ठीक है और जो दूसरे वाला है उसमें सब वाइट कलर करे तो आप सिर्फ इस साइट पर ग्रीम करें इसको नीट नीट करके सब बच्चे करेंगे इस तरह से तो यह आप सब ने कर लेना है उसके बाद हमारे पास इसको बैक कर लेते हैं अजाल जमू कश्मीर के पर्चम में रंग बरें अब यहां पर वो पाकिस्तान का पर्चम था और यहां पर अजाल जमू कश्मीर का जो हिस्सा हमने आजाद करवा लिया था उसके पर्चम में भी आप सब बच्चों ने कलर करना है तो बचो आज की वीडियो में हम आत्मा बाब हमारा प्यारा बतन पाकिस्तान डिसकस कर रहे थे तो आपको जो है ये चैप्टर कैसा लगा हमारे मुलक पाकिस्तान उसकी आजादी उसका नाम शेहर ये सब जानने के आपको कैसा लगा और ये भी बताईएगा जरूर कि यहां पर मैंने आपको काफी सारे मुलकों के पर्चम दिखाये थे इसमें सबसे अच्छा पर्चम आपको कौन सा लगा ये सारी बाते जरूर बताईएगा और नेक्स वीडियो में नेक्स बापको डिसकस करेंगे अलाहाफिज